नमस्कार दोस्तों, आपके स्क्रीन पर एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन को पहले आपको पढ़ना है, इसके बाद इसे याद करना है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन है आपका, संसाधन के विकास में सतत विकास की अवधारणा की व्याख्या कीजिए। दोस्तों क्वेश्चन क्या कहता है, देखिए क्वेश्चन कहता है कि संसाधन का जो भी विकास होता है, ठीक है, उसमें ये जो आपका सतत विकास है, सतत मतलब होता है लगातार, ठीक है, सतत मतलब लगातार, तो लगातार विकास की जो अवधारणा है इसी का आपको व्याख्या यानी वर्णन करना है, ठीक है। दोस्तों आइए इसका हम लोग आंसर देखते हैं। यहाँ पर देखिए, सतत विकास एक ऐसी अवधारणा है, ठीक है, जिसके अंतर्गत, ठीक है दोस्तों, आने वाली पीढ़ी को बिना नुकसान पहुंचाए, ओके, वर्तमान समाज की आवश्यकताओं को पूरा करना है। दोस्तों सबसे पहले आप एक बात याद रखिए, सतत विकास जो है यह एक अवधारणा है, ठीक है, और ये कैसी अवधारणा है दोस्तों, सतत विकास कहता है कि वर्तमान समाज की यानी आज की जो समाज है उसकी आवश्यकताओं को पूरा करना है, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा, वर्तमान समाज की आवश्यकताओं को पूरा करना है, लेकिन आने वाले पीढ़ी को बिना नुकसान पहुंचाए, यानी कि हमारे बाद की जो आने वाली पीढ़ी है, ठीक है, उसको किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाना है, और मतलब कि बिना नुकसान पहुंचाए ही दोस्तों आपको वर्तमान समाज की आवश्यकताओं को पूरा करना है। यही बात कहता है सतत विकास की अवधारणा, ठीक है। इसके बाद देखिए, संसाधन मानव के जीवन का आधार है, ये बात आपको पता है दोस्तों। संसाधन के बिना हमारा जीवन संभव नहीं है। आपको पीने के लिए पानी चाहिए, अगर आपको पानी नहीं मिला तो आप जिंदा नहीं रह पाएंगे। पानी खुद भी एक संसाधन है, ठीक है, यानी संसाधन क्या है, मानव के जीवन का आधार है, ठीक है, यह प्रकृति से मिला उपहार है। दोस्तों पानी आपको कहाँ से मिला है, प्रकृति से मिला है। कोयला कहाँ से मिला है, प्रकृति से मिला है। पेट्रोल कहाँ से मिला है, प्रकृति से मिला है। पेड़ पौधा कहाँ से मिला है, प्रकृति से मिला है। यानी कि संसाधन क्या है, प्रकृति से मिला हुआ एक उपहार है, ठीक है। आगे देखिए, मानव इसका भरपूर, ठीक है, मानव इसका भरपूर दोहन किया है। क्या है? दोहन किया है। यहां पर लिखिएगा आप, मानव ने इसका भरपूर दोहन किया है। ठीक है, वहां पर ने आपका छूट गया था, तो याद रखिए यहां पर लाइन था आपका, मानव ने इसका भरपूर दोहन किया है। किसका? तो संसाधन का, जिससे कई प्रकार के पर्यावरणीय समस्या उत्पन्न हो गई। दोस्तों पर्यावरणीय समस्या क्या होता है? दोस्तों पर्यावरण से संबंधित समस्या को बोलते हैं पर्यावरणीय समस्या। जैसे कि मान लीजिए वायु प्रदूषित हो गया, वायु में यानी हवा में बहुत सारा जो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस की मात्रा जो है वो बढ़ गया, यानी ये क्या है, एक पर्यावरणीय समस्या है। दोस्तों याद रखिए, मानव ने जो संसाधन का दोहन किया है, इससे क्या हुआ है, इस दोहन से बहुत सारे जो है पर्यावरणीय समस्या उत्पन्न हो गई है। ठीक है, पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए भावी पीढ़ी के हितों को सुरक्षित रखते हुए वर्तमान समाज का विकास करना सतत विकास है। दोस्तों ये वही बात है कि पर्यावरण जो है इसको किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाना है। ठीक है, मतलब कि बिना नुकसान पहुंचाए भावी पीढ़ी यानी कि आने वाले पीढ़ी, ठीक है, उसके हितों को सुरक्षित रखते हुए, यानी हमारे बाद की जो पीढ़ी होंगे उसका जो जो हित है उसको सुरक्षित रखना है। ठीक है, वर्तमान समाज का विकास करना सतत विकास है। ठीक है, ये आपका आंसर है। आंसर को आप सेम टू सेम चाहें तो लिख सकते हैं। Thank you दोस्तों।